Hello to all beautiful people here rajvee this side. Welcome to this English learning page channel, जहां पर मैं आपको हेल्प करती हूँ हिंदी से english सीखने में।
तो गाइस पहला वर्ड जो है वो है घिसना। जैसे गाजर वगैरह को घिसा नहीं जाता हलवा वगैरह बनाने से पहले, तो घिसना को हम english में कहते हैं ग्रेट। उसके बाद है नापना। जैसे फल फ्रूट वगैरह हो गए, इनका केजी में भार तोला जाता है, तो नापना को हम english में बोलते हैं वेट। तलना, जैसे पकौड़े टिक्की वगैरह को तला जाता है, तो तलना को हम english में कहते हैं फ्राई। उसके बाद है भूनना। जैसे चिकन वगैरह हो गया, ठीक है, इनको भूना जाता है, कॉर्न वगैरह हो गए, तो भूनना को हम english में कहते हैं रोस्ट। उसके बाद है मथना। तो मथना को हम english में कहते हैं चर्न, चर्न। उसके बाद है जमाना। जमाना को हम english में कहते हैं सेट, सेट। उसके बाद है उबालना। जैसे दूध उबाला जाता है, अंडों को उबाला जाता है, तो उबालना को हम english में कहते हैं बॉयल। उसके बाद है उफनना। उफनना क्या होता है? जैसे दूध वगैरह जब उबल जाता है, पतीले के भी बाहर आ जाता है, तो उसे हम english में कहते हैं बॉयल ओवर। क्या? Boil over. Next one is छीलना। छीलना को हम english में कहते हैं पील। जैसे आलू को छीला जाता है, गाजर को छीला जाता है, तो छीलना को हम english में बोलते हैं पील। उसके बाद है सेकना। जैसे रोटी को सेका जाता है, परांठा वगैरह, तो सेकना को हम english में कहते हैं बेक। उसके बाद है बेलना। तो बेलना को हम english में कहेंगे रोल आउट। उसके बाद है गूंथना या फिर मांडना भी इसे कुछ लोग बोलते हैं। आटा वगैरह नहीं गूंदा जाता, तो गूंदना को हम english में बोलते हैं नेट, नेट। उसके बाद है पलटना। जैसे रोटी को पलटा जाता है, एक तरफ से जब सिक जाती है दूसरा उसका पासा सेकने के लिए, तो पलटना को हम english में कहते हैं फ्लिप, फ्लिप। उसके बाद है उड़ेलना या फिर डालना। तो इसको हम english में बोलते हैं पॉर। जैसे जग से हम ग्लास में मिल्क डाल रहे हैं, तो इसे हम english में बोलते हैं पॉर। उसको बाद है मिलाना। अलग अलग तरीके के फ्रूट्स काट लिए, फ्रूट चाट बनाने के लिए हम क्या करते हैं, उनको मिक्स करते हैं, तो मिलाना को ही हम english में बोलते हैं मिक्स। उसके बाद है पीसना। जैसे पाउडर नहीं बनाया जाता कच्चे मसालों का, तो पीसना को हम english में कहते हैं ग्राइंड। उसके बाद है घुलना या फिर खोलना, तो इसे हम english में कहते हैं डिसॉल्व, डिसॉल्व। उसके बाद है छिड़कना। जैसे पानी वगैरह छिड़का जाता है, नमक वगैरह छिड़का जाता है, तो छिड़कना को हम english में कहते हैं स्प्रिंकल, स्प्रिंकल।
उसके बाद है पिघलना या फिर पिघलाना। तो पिघलाना को हम english में बोलते हैं मेल्ट मेल्ट। उसके बाद है चलाना। जब तड़का वगैरह लगाते हैं तो हम क्या करते हैं, चलाते रहते हैं ताकि प्याज टमाटर वो सब जल ना जाए। तो चलाना को हम english में कहते हैं स्टेयर। उसके बाद है निचोड़ना। निचोड़ना को हम english में कहते हैं स्क्वीज। जैसे सैलड के ऊपर लेमन वगैरह को हम क्या करते हैं, स्क्वीज करते हैं। तो निचोड़ना को english में क्या कहते हैं, स्क्वीज। उसके बाद है फेंटना। जैसे ऑमलेट बनाने के लिए हम क्या करते हैं, अंडे जितने भी होते हैं उन सबको हम फेंटते हैं। तो फेंटना को हम english में कहते हैं विस्क विस्क। उसके बाद है छानना। जैसे चाय वगैरह को क्या करते हैं हम, छानते हैं। तो छानना को हम english में कहते हैं स्ट्रेन। उसके बाद एक और तरीके का छानना ही होता है। जैसे हम आटा गूंदने से पहले क्या करते हैं, उसको छानते हैं। तो छानना, उस वाले छानना को हम english में कहते हैं सिफ्ट। एक छानना हो गया स्ट्रेन, जिसमें चाय वगैरह से छानते हैं। एक छानना हो गया जैसे आटा वगैरह, उसे हम बोलेंगे सिफ्ट। उसके बाद है काटना। जैसे सब्जियों वगैरह को काटा जाता है बनाने से पहले, ठीक है, तो काटना को हम english में क्या कहते हैं, चॉप। उसके बाद है भिगोना। जैसे सब्जियां वगैरह क्या है, कोविड के टाइम तो बहुत था कि मार्केट से अगर आपने बाय किया है तो उससे आप भिगो कर रख देते हो धूप में थोड़ी देर के लिए। तो भिगोना को हम english में क्या कहते हैं, सोक सोक। उसके बाद लगाना, जैसे ब्रेड के ऊपर मक्खन लगाना हो गया है ना, कुछ भी लगा रहे हो तो लगाने को हम english में बोलते हैं स्प्रेड। उसके बाद है ढक्कन, जिसे हम ढक नहीं देते हैं रोटियां वगैरह भी बनाने के बाद, तो कवर करना जिसे बोलते हैं। तो ढक्कन लगाने को ही हम english में क्या बोलते हैं, कवर, ढकना, कवर। उसके बाद है सजाना। सजाना को हम english में क्या बोलते हैं, गार्निश गार्निश। जैसे प्रेजेंटेबल बनाते हैं अपनी कोई भी डिश वगैरह को, जैसे कोई दाल बनाई है उसके ऊपर ऐसे धनिया हमने क्या कर, ऐसे करने देते हैं, तो उसे हम english में बोलते हैं गार्निश। तो गाइस यही थी आज की वीडियो। मैंने आपके साथ बहुत सारे daily use vocabulary words share करे हैं जिससे आपको बहुत हेल्प होगी अपनी english इंप्रूव करने के लिए। अगर आप चैनल पे नए हैं, english सीखना चाहते हैं, जस्ट क्लिक ऑन सब्सक्राइब। और भी वीडियोस हैं, आप उन्हें भी देख सकते हैं। Thank you so much for watching this video. I'll see you in the next video.